तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग आर्ट एंड कल्चर के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और सभी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। क्योंकि आर्ट एंड कल्चर आपका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है, तो इसलिए आप लोगों को अपनी कला एवं संस्कृति के बारे में भी पता होना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। और आज आपका पहला प्रश्न है, मान कौतूहल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आपको बताना है मान कौतूहल का संबंध किससे है। पहला ऑप्शन है एक संगीत यंत्र से, दूसरा है संगीत पद्धति आधारित रचना से, तीसरा है एक वाद्य यंत्र से और चौथा है इनमें से कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग आपके मान कौतूहल का संबंध निम्न में से किससे है। शानदार प्रश्न है और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दीजिएगा जवाब फटाफट, आप सभी का उत्तर आना चाहिए। क्या है जो सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। संगीत पद्धति आधारित रचना है मान कौतूहल। ग्वालियर के राजा थे मान सिंह, उन्होंने ही मान कौतूहल की रचना की है और इसमें उन्होंने जो इस्लामी परंपरा के आने से जो हिंदू परंपरा के संगीत थे उसमें जो मिश्रण हो रहा था, जो मतलब जो उसका जो प्रभाव पड़ रहा था उसके बारे में इन्होंने इसमें लिखा है या वर्णन किया है। तो मान कौतूहल मान सिंह की रचना है जो कि संगीत पद्धति पर आधारित है। जो इस्लामी जो संस्कृति है उसका जो हमारे भारतीय संगीत पर जो प्रभाव पड़ रहा था उसी का इस पे इफेक्ट या वर्णन देखने को मिलता है। अगला देखिए, विनोदिनी दासी किस क्षेत्र से संबंधित थी? महिला हैं जिनका नाम है विनोदिनी दासी। आपको बताना ये किस क्षेत्र से संबंधित है। आयोग का पूछा हुआ है इसलिए महत्वपूर्ण है। बताएंगे बच्चा लोग विनोदिनी दासी का संबंध किस क्षेत्र से है? राजनीति से, चित्रकला से, रंगमंच से या गायन से? तो पहला तो होगा ही नहीं क्योंकि आर्ट एंड कल्चर में राजनीति कहाँ से आ गया। अब आपको बताना है चित्रकला है, रंगमंच है या गायन है। तो याद रखिएगा ये रंगमंच से संबंधित है। और ये कहाँ के रंगमंच से संबंधित है? तो बंगाली रंगमंच से संबंधित है विनोदिनी दासी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मतलब प्रश्न है, इसको याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण ये जो है पर्सनालिटी है आपकी। ये है आपकी विनोदिनी दासी जो आपकी रंगमंच से संबंधित है और आप इनका फिगर देख सकते हैं। विनोदिनी दासी हैं ये, इन्हीं का नाम है विनोदिनी दासी। अगला देखिए, सदियों से भारत में जीवित रहे, आपको बताना है सदियों से भारत में जीवित रहे एक प्रमुख परंपरा जिसको ध्रुपद कहते हैं, इसके संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? आपको बताना है ध्रुपद के बारे में कौन सी बात है जो सही है। पहला कह रहा है ध्रुपद की उत्पत्ति तथा विकास मुगल काल में राजपूत राज्यों में हुआ। दूसरा कह रहा है ध्रुपद मुख्यतः भक्ति और आध्यात्म का संगीत है। तीसरा कह रहा है ध्रुपद आलाप मंत्रों से लिए गए संस्कृत अक्षरों पर आधारित है।
अब आपको कूट की सहायता से उत्तर देना है। देखिए कूट भी आप लोगों के सामने है। पहले में है पहला, दूसरा, दूसरे में है दूसरा, तीसरा, तीसरे में है तीनों और चौथे में है कि उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग, कूट की सहायता से आपको उत्तर देना है कि ध्रुपद के बारे में कौन सी बातें हैं जो सही हैं। आपके सामने कूट भी है और ऑप्शन भी, आपको जवाब देना है। अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात, अगर नहीं याद है तो इसको ध्यान से देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा अपनी संस्कृति के बारे में जान के। ऑप्शन नंबर दो आपका सही है, दूसरा तीसरा। पहला क्यों गलत है? ध्रुपद की उत्पत्ति मुगल काल से पहले ही हो चुका है, यानी कि और प्राचीन है ये ध्रुपद आपका मुगल काल के पहले का है, इसलिए आपका पहला गलत हो गया। अगर आपको पता है कि पहला गलत है तो आसानी से आपको उत्तर मिल सकता था। दूसरा बिल्कुल सही है, ध्रुपद मुख्यतः भक्ति और आध्यात्म का संगीत है। हमारे यहाँ मोस्टली चाहे चित्रकला हो, चाहे डांस हो, कुछ भी हो, उस पे आध्यात्म का बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। तो आपका दूसरा बिल्कुल सही है। और तीसरा भी सही है कि ध्रुपद आलाप मंत्रों से लिए गए संस्कृत अक्षरों पर आधारित है। तो दोनों बातें सही हैं बच्चा लोग। ध्रुपद आलाप मंत्रों से लिए गए संस्कृत अक्षरों पर आधारित है। ऑप्शन नंबर आपका जो टू है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है और देखिए आईएएस में आया हुआ है तो ध्यान से उत्तर दीजिएगा। कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम नेता जो आपके मतलब कुचिपुड़ी और आपके भरतनाट्यम जो आपके नृत्य हैं, ये है यहाँ पे नृत्य होगा। नृत्य के बीच क्या भेद है? कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम जो नृत्य है इसके बीच क्या भेद है, आपको ये बताना है। आपके सामने है ऑप्शन, पहला है कुचिपुड़ी नृत्य में नर जो नर्तक है, यानी कि जो डांस करने वाला है नर्तक, प्रासंगिक रूप से कथोपकथन का प्रयोग करते हैं, जबकि भरतनाट्यम में कथोपकथन का प्रयोग नहीं किया जाता। क्या ये बात सही है? दूसरा कह रहा है पीतल की तस्तरी की धार पर पाद रख नृत्य करने की परंपरा भरतनाट्यम की विशिष्टता है, जबकि कुचिपुड़ी नृत्य में इस प्रकार की क्रियाओं का कोई स्थान नहीं है। आपको बताना है कौन सा है जो सही है। पहले में है केवल पहला, दूसरे में है केवल दूसरा, तीसरे में है दोनों और चौथे में है कोई नहीं। आपके सामने कूट है और आपके सामने ऑप्शन भी, आपको देना है जवाब। कौन सी बात है जो सही हो जाएगा? कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम के बारे में कौन सी बात है जो सही है? दोनों आपके देश के शास्त्रीय नृत्य हैं बच्चा लोग, याद रखिएगा। कुचिपुड़ी आपके आंध्र प्रदेश का है, भरतनाट्यम आपके तमिलनाडु का है। आपका केवल और केवल पहला सही है। कुचिपुड़ी नृत्य में नर्तक प्रासंगिक रूप से कथोपकथन का प्रयोग करता है, यानी कि जब वो डांस करता है तब वो ऐसे कुछ बातें भी कहता रहता है, कुछ मतलब एक्टिविटीज़ भी करता रहता है, कथोपकथन भी करता है। भरतनाट्यम में कथोपकथन का उपयोग नहीं किया जाता, ये सही है। इसमें उल्टी बात की गई है। पीतल की तस्तरी की धार पर पाद रखकर जो नृत्य होता है वो कुचिपुड़ी होता है और भरतनाट्यम में इस तरह की कोई बात नहीं होती है। तो पीतल की तस्तरी की धार पे जो पैर रख के डांस करते हैं वो कुचिपुड़ी की विशेषता है। ये कह रहा है ये भरतनाट्यम में होता है। तो यहाँ पे दोनों बातें उल्टी कर दी गई हैं, इसलिए आपका दूसरा गलत हो गया। ये देखिए आपका है कुचिपुड़ी, जो कि आपका कहाँ का है, याद रखिएगा आंध्र प्रदेश का नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है कुचिपुड़ी। इसमें देखिए पीतल की तस्तरी यानी कि थाली की दोनों मतलब दोनों तरफ धार पे पैर रख करके डांस कर रही हैं। सर पे भी देखिए पानी का पात्र रखा हुआ है, दोनों को बैलेंस कर रही हैं महिला। सर पे रखे हुए उस गागर को भी बैलेंस कर रही हैं, नीचे पैर को भी बैलेंस कर रही हैं और ऐसे डांस कर रही हैं कि वो तस्तरी पे डांस भी कर रही हैं और सर पे उनके गागर भी रखा हुआ है। तो याद रखिए बहुत ही खूबसूरत डांस है और ये आपका कुचिपुड़ी डांस है जो आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। आगे बढ़ते हैं बच्चा लोग, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। और ये देखिए भरतनाट्यम है, आपने कुचिपुड़ी को देख लिया, ये आपका भरतनाट्यम है। भरतनाट्यम आपके तमिलनाडु का है, हमने आपको भी बताया है। तो भरतनाट्यम में भी देखिए कितना खूबसूरत पोशाक है इनका, ड्रेस पैटर्न काफ़ी आप देख रहे हैं कल्चरल है, काफ़ी परंपरागत तरीके से ड्रेस पैटर्न और जो गहने हैं काफ़ी एंटिक हैं। तो ये आपके देश की संस्कृति की खूबसूरती है जिसे आप देख सकते हैं कितनी वैज्ञानिकता, आध्यात्मिकता और गूढ़ता है यहाँ की संस्कृति में। अगला क्वेश्चन देखिए, भरतनाट्यम के संदर्भ में कौन सी बात है जो सही है? अच्छा, कौन सी बात है जो सही नहीं? भरतनाट्यम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा है जो सही नहीं है? पहला कह रहा है यह ईश्वर के आशीर्वाद के लिए की जाने वाली स्तुति मंत्रों से शुरू होता है। दूसरा कह रहा है यह तमिलनाडु की शास्त्रीय नृत्य कला है। तीसरा कह रहा है उन्नीसवीं शताब्दी के तंजौर चौकड़ी इससे संबंधित है। आपको बताना है कौन सी बात है जो सही नहीं है भरतनाट्यम के बारे में। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको उत्तर देना है कूट की सहायता से। पहले में है केवल पहला, दूसरे में है पहला तीसरा, तीसरे में है आपका दूसरा तीसरा और चौथे में है तीनों। आपने कूट को देख लिया है, अब आपको मैं एक बार फिर से ऑप्शन दिखा दे रही हूँ। आपके हिसाब से क्या है जो कि सही हो जाएगा बच्चा लोग, फटाफट जवाब दीजिएगा। क्या हो जाएगा बच्चा लोग? याद रखेंगे आपका जो सही नहीं है वो है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये सत्य नहीं है। क्योंकि भरतनाट्यम में ईश्वर के आशीर्वाद की स्तुति मंत्रों के साथ इसको समाप्त किया जाता है, यानी कि इसको समापन के टाइम में किया जाता है। ईश्वर के आशीर्वाद के लिए की जाने वाले स्तुति मंत्र जो हैं या जो मंगलम है, स्तुति मंत्र को मंगलम कहते हैं। इसका उपयोग शुरू में नहीं किया जाता है, बल्कि जब अंत करते हैं डांस का तब किया जाता है। यह बिल्कुल सही है कि ये तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है, आपको मैंने बता ही दिया है, इंपॉर्टेंट है। 19वीं शताब्दी के तंजौर चौकड़ी इसी से संबंधित है। तंजौर चौकड़ी जो है ये भरतनाट्यम से जुड़े हुए चार नृत्य हैं या नृतक मतलब नृत्य करने वाले व्यक्ति हैं, और इन चारों व्यक्तियों ने इस डांस को बहुत ज़्यादा फेमस बनाया था तमिलनाडु के क्षेत्र में, इसीलिए इनको कहा जाता है तंजौर चौकड़ी। ये तीनों लोग तंजौर से जुड़े थे, जहाँ पे है बृहदेश्वर मंदिर, और बृहदेश्वर मंदिर के क्षेत्र में ये डांस काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो तंजौर चौकड़ी आपके चार डांसर हैं जो कि तमिलनाडु से जुड़े हुए हैं। तो आपका दूसरा तीसरा सही है, पहला सही नहीं है बच्चा लो, चूँकि ये मंगलम जो आपका है ये लास्ट में होता है, शुरुआत में नहीं होता है। अगला देखिए, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आपको इस पे विचार करना है और आपको उत्तर कूट की सहायता से देना है। मैं आपको कूट दे दे रही हूँ। आपका वन में है केवल एक, दो में है केवल दो, तीन में है दोनों दोनों, और आपका चार में है कोई नहीं, कोई नहीं। आपको बताना है कौन सा कथन है जो सही है, कौन सा कथन है जो सही है बच्चा लोग। शानदार प्रश्न है, फटाफट दीजिएगा जवाब। कह रहा है नाट्य नृत्य रूप यक्षगान और तेयम स्थानीय नायकों, राजाओं और देवताओं का गुणगान करते हैं। दूसरा कह रहा है कलारी पयट्टू और छऊ मार्शल आर्ट से निकली हुई विशेष नृत्य कलाएं हैं। बताएंगे बच्चा लोग कौन सी बात सही है, केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, दोनों सही है या कोई भी सही नहीं है। बहुत ही बेहतरीन, ये सारी चीज़ें आप सभी को पता होनी चाहिए अपनी देश की संस्कृति के बारे में। तो बच्चा लोग दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। नाट्य नृत्य रूप यक्षगान जो कि कर्नाटक का है, तेयम भी यहीं का है, स्थानीय नायकों, राजाओं और देवताओं के गुणगान में किया जाता है। कलारी पयट्टू आपको पता है केरल, केरल का एक लोक नृत्य है। छऊ ये आपके बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में किया जाने वाला लोक नृत्य है, जो कि वहाँ के मार्शल आर्ट हैं, मार्शल आर्ट से प्रभावित हैं ये सारी चीज़ें। वही कह रहा है मार्शल आर्ट से निकली हुई विशेष नृत्य कलाएं हैं, जो कि ना तो युद्ध होता है ना पूरी तरह से डांस होता है, अर्ध डांस होता है जिसमें युद्ध कौशल के साथ डांस किया जाता है। तो दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन नंबर आपका थ्री सही है, दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। अगला प्रश्न देखिए, वीणा और संतूर निम्नलिखित वाद्य यंत्रों की किस श्रेणी में आते हैं? आपके जो वाद्य यंत्र होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं और उनमें से कौन से प्रकार में आपके वीणा और संतूर आते हैं आपको ये बताना है। शानदार प्रश्न में चलो एकदम कॉमन सेंस का। पहला कह रहा है तंतु वाद्य, यानी कि ऐसे वाद्य यंत्र जिसमें तार लगे होते हैं। दूसरा कह रहा है सुशिर वाद्य, यानी कि ऐसा वाद्य जो वायु से चलता है, जैसे बांसुरी। तीसरा कह रहा है अवनद्ध वाद्य, यानी कि ऐसे वाद्य होते हैं जो मतलब हम जिस पे अपना थोड़ा सा ताकत यू, यूज़ करते हैं, और घन वाद्य जो काफ़ी भारी भरकम या कहिए मजबूत टिकाऊ होते हैं। तो इस तरह से आपके सामने है तीन तरह के वाद्य यंत्र। आपको बताना है कि आपका बीड़ा और संतूर कौन से प्रकार के वाद्य यंत्र में आता है। तो इन चारों में से कोई एक ही प्रकार है बीड़ा और आपके जो है संतूर का। याद रखेंगे कैसे हैं ये आपका तंत्र वाद्य है, इसमें तार लगे होते हैं, तार पे ही उंगलियों को हम अपने फेरते हैं और फिर उससे खूबसूरत ध्वनि का जो है निकलता है, खूबसूरत ध्वनियाँ आती हैं, यानी कि काफ़ी मधुर ध्वनियाँ आती हैं। देखिए ये है आपका, देख लीजिए आप लोग इसको देख सकते हैं, ये संतूर वाद्य यंत्र है। देखिए इसमें बहुत ही खूबसूरती से बहुत सारे तार लगे हुए हैं, इसमें बहुत सारे तार लगे हुए हैं। इन्हीं तारों को जब हम हाथों की उंगलियों से छेड़ते हैं या उससे उस पर रगड़ते हैं तो बहुत ही अच्छी ध्वनियाँ आती हैं, मधुर ध्वनियाँ आती हैं। और ये आपका है जो है नेक्स्ट वाद्य यंत्र जिसको हम कहते हैं वीणा कहते हैं, संतूर, वीणा, ये सब क्या है। देखिए इसमें भी बहुत सारे तार हैं और इसी पे आप देखते हैं कि लोग बजाते हैं। सारंगी भी इसी में आता है, वायलिन भी आता है। ये सब कैसे हैं, तंतु वाद्य यंत्र हैं जिनमें तार लगे होते हैं। चलिए बच्चा लोग देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। और आपका बीड़ा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। ये क्वेश्चन भी आया है कि सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र हमारा क्या है, तो वीणा है। भारतीय नाट्य रूप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय नाट्य रूप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है कर्नाटक का पारंपरिक रंगमंच रूप यक्षगान पौराणिक कथाओं और पुराणों पर आधारित है। दूसरा कह रहा है तमाशा नाटक में नाट्य नायिका नृत्य मुद्रा में मुख्य प्रतिपादक होती है। तीसरा कह रहा है दशावतार उत्तर पूर्वी भारत की एक विकसित नाट्य शैली है। आपके सामने है तीन ऑप्शन और आपको बताना है कि भारतीय नाट्य रूपों के बारे में जो बातें की गई हैं वो कौन सी हैं जो सही हैं। पहले में है केवल पहला दूसरा, दूसरे में है पहला तीसरा, तीसरे में है दूसरा तीसरा और चौथे में है सभी। आपने कूट को देख लिया है। अब मैं आप लोगों को फिर से ऑप्शन को दिखा रही हूँ, आप लोग ऑप्शन की सहायता से उत्तर दे सकते हैं। शानदार प्रश्न बच्चा लोग, और आपको बताना है कि कौन सी बातें हैं जो कि आपकी सही हो जाएंगी। तो आपका पहला और दूसरा दोनों सही है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, पहला दूसरा दोनों सही है। कर्नाटक का परंपरागत रंगमंच रूप यक्षगान है, पौराणिक कथाओं और पुराणों पर आधारित है। मैंने आपको पहले ही कहा है यक्षगान कर्नाटक का है जो पौराणिक कथाओं और पुराणों पर आधारित है। पौराणिक कथाओं में खास करके महाभारत इसमें आता है। तमाशा जो नाट्य है ये आपके महाराष्ट्र का है, महाराष्ट्र का है तमाशा लोक नृत्य, याद रखिएगा, जिसमें नायिका नृत्य मुद्रा के प्रमुख प्रतिपादक होती है। तो पहला दूसरा सही हो गया।
तीसरा सही नहीं है, क्योंकि दशावतार जो है ये पूर्वी भारत नहीं होगा, बल्कि ये आपका होगा गोवा और कोंकण। गोवा होगा और साथ ही होगा आपका कोंकण। इन क्षेत्रों में दशावतार जो आपके नृत्य हैं या नाट्य शैली है, इनका विकास हुआ है। दशावतार आप सभी को पता होगा कि जो विष्णु हैं इनके दस अवतारों से जुड़ा हुआ है, जिसमें उनका पहला अवतार जो है वो मत्स्य अवतार है। मत्स्य अवतार ये भी आता है, कौन सा अवतार था? मत्स्य था। दूसरा जो था वो कूर्म था। कूर्म मतलब होता है आपका कछुआ। तीसरा जो था वो आपका बाराह था, यानी कि जो आ, मतलब स्थल पे रह सकता था। ये स्थल और जल दोनों पे रह सकते हैं, ये जल में रहते हैं। ये बाराह है, बाराह मतलब होता है सुअर या पिग। इसके बाद जो आया था वो नरसिंह अवतार आया था, यानी कि आधा मानव और आधा सिंह, नरसिंह आया था। नरसिंह के बाद जो आया था वो था आपका वामन अवतार। वामन, वामन के बाद आया था परशुराम, परशुराम के बाद राम, राम के बाद कृष्ण, कृष्ण के बाद आपके बुद्ध और बुद्ध के बाद कल्कि। कल्कि का अवतार अभी नहीं हुआ है। तो ये जो बारह अवतारों का नाट्य शैली है ये कहाँ पे ज़्यादा प्रचलित है? तो ये कोंकण और गोवा के क्षेत्रों में प्रचलित है, इसलिए आपका पूर्वी भारत नहीं होगा। आपका जो गलत हो गया है वो तीसरा गलत हो गया है, पहला दूसरा आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन भी बेहद इंपॉर्टेंट है और आप सभी को इसको अच्छे से ध्यान से सुनना है। कह रहा है अमीर खुसरो के संदर्भ में कौन सी बात है जो सही है? कोर्ट की सहायता से उत्तर दीजिएगा। पहला कह रहा उन्होंने सनम नामक राग बनाया था। दूसरा कह रहा उन्होंने हिंदू और ईरानी प्रणालियों को मिलाकर सुगम संगीत की एक शैली कव्वाली विकसित की। तीसरा कह रहा सितार के आविष्कार का श्रेय उन्हें दिया जाता है। आपके सामने तीन स्टेटमेंट है, तीनों बेहद इंपॉर्टेंट है, तीनों सिंगल सिंगल करके तीन तीन क्वेश्चन बनाए गए हैं आयोग के द्वारा। पहले में है पहला दूसरा, दूसरे में है पहला तीसरा, और आपका तीसरे में है दूसरा तीसरा, चौथे में है सभी। आपने कोट को देख लिया है। अब हम लोग वापस से आ जाते हैं स्टेटमेंट पे और देखते हैं हमारा क्या है जो सही हो जाएगा। अमीर खुसरो के बारे में क्या सही है बच्चा लोग याद रखेंगे। अमीर खुसरो के बारे में लिखी हुई यहाँ पे सारी बातें बिल्कुल करेक्ट है। उन्होंने सनम नामक राग बनाया था, उन्होंने आविष्कार किया था सनम राग का। उन्होंने हिंदू और ईरानी प्रणालियों को मिलाकर सुगम संगीत की एक शैली कव्वाली का विकास किया। ये क्वेश्चन भी कई आया है, कव्वाली शैली का विकास किसने किया है? अमीर खुसरो ने। सितार का आविष्कार किसने किया है? अमीर खुसरो ने। सितार तबला दोनों का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया है। कव्वाली का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया है। सनम राग का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया है। अमीर खुसरो को तूती हिंदी कहा जाता है और उनका जो जन्म है वो उत्तर प्रदेश के कौन से क्षेत्र में हुआ है? एटा में हुआ, एटा के कासगंज में। ये है आपके अमीर खुसरो, तूती हिंद के नाम से जाने जाने वाले आठ सुल्तानों का कार्यकाल इन्होंने देखा है, इसीलिए यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आता है। देखिए इन्होंने बहुत सारी चीज़ों का आविष्कार किया हुआ है।
अगला देखिए, संगराई नृत्य के बारे में कौन सा कथन है जो सही है? आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है, संगराई नृत्य के बारे में क्या है जो सही है? पहला कह रहा है संगराई नृत्य असम का एक परंपरागत नृत्य प्रारूप है। दूसरा कह रहा है इसे मोंग जनजाति समुदाय द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। तीसरा कह रहा है वर्ष 1950 में ही गणतंत्र दिवस परेड में इसकी प्रस्तुति की रह, मतलब की जा रही थी या की जा रही है। अब आपको बताना है कूट की सहायता से कौन सा है जो सही नहीं है। कि पहले में है पहला दूसरा सही नहीं, दूसरे में है पहला तीसरा सही नहीं, तीसरे में है दूसरा तीसरा सही नहीं और चौथे में है कि कोई भी सही नहीं, यानी कि सभी सही नहीं। आपको बताना कौन सा है जो सही नहीं है संगराई नृत्य जो है आपका नृत्य है इसके बारे में। तो बच्चा लोग इसका पहला और तीसरा सही नहीं है, क्योंकि जो आपका संगराई लोक नृत्य है ना, ये आपका त्रिपुरा का है, याद रखिएगा त्रिपुरा का है, त्रिपुरा का लोक नृत्य या परंपरागत नृत्य है। और ये क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आप कर दीजिए 2018, पूरा का पूरा स्टेटमेंट सही है। इसे मोंग जनजाति समुदाय द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और वर्ष 2018 के गणतंत्र परेड में पहली बार इस नृत्य का प्रयोग किया। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बाद में आप लोग इसको मतलब अच्छे से क्या हो जाएगा, चलो फटाफट दीजिएगा जवाब, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया, सॉरी, कोई बात नहीं, चलिए बताइएगा। तो आप सभी को पता चल चुका है कि पहला तीसरा गलत है। पहला क्यों गलत है? क्योंकि ये त्रिपुरा का है। दूसरा क्यों गलत है? क्योंकि वर्ष 2018 में पहली बार इसको गणतंत्र दिवस के परेड में प्रस्तुत किया गया था। यहाँ पे 1950 कह दिया इसलिए गलत हो गया। तो बच्चा लोग आपका पहला तीसरा गलत हो गया, दूसरा बिल्कुल और बिल्कुल सही है। त्रिपुरा का परंपरागत नृत्य है, मोंग जनजाति समुदाय द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और पहली बार 2018 के गणतंत्र दिवस के परेड में इसको प्रस्तुत किया गया था। तो आपका पहला तीसरा गलत है, दूसरा बिल्कुल सही है। ये देखिए आपका संगराई नृत्य, देखिए कितना सिंपल साधारण देसी लुक में हैं सब लोग और बिल्कुल अपनी आध्यात्मिकता अपनी ओरिजिनलिटी को लिए हुए हैं। कितने खूबसूरत छाते का प्रयोग कर रहे हैं। ड्रेस पैटर्न देख लीजिए, त्रिपुरा के लोगों का ये ड्रेस पैटर्न है, उनका ट्रेडिशनल वहाँ का ड्रेस पैटर्न है। ऐसे ही ड्रेस पैटर्न में वहाँ के लोग रहते हैं, महिलाएँ भी और पुरुष भी। देखिए काफ़ी खूबसूरती से बहुत ही अच्छे से डांस कर रहे हैं। वो ख़त्म हो गया, <laughs> मुझे तो पता ही नहीं चला कि आपका कब ख़त्म हो गया। तो उम्मीद है बच्चा लोग आज की क्लास अच्छी लगी होगी और आपको अपने देश की कला संस्कृति, उसकी गूढ़ता, उसकी वैज्ञानिकता, उसकी गहराई को जान के अच्छा लग रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ पढ़ने की वजह से नहीं, हमें ऐसे भी पता होनी चाहिए कि हमारे देश की संस्कृति में क्या गूढ़ता और वैज्ञानिकता है। तो उम्मीद है क्लासेस अच्छी लग रही होंगी, अच्छी लग रही हैं तो ज़रूर कमेंट करिएगा और शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.